तो लाश्ट क्लास में हमने स्टार्ट की है था फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जिसमें की हमने माल लिया की रेडियेशन गुपर 50 जूल का एनरजी है जिसका कंट्रिब्यूशन दो में हुआ एक वर्क फॉंक्शन में हुआ और एक काइनेटिक एनरजी में हुआ तो वर्क इलेक्ट्रिक इफेक्ट दिखे गाई नहीं तो मिन्यूम फ्रिक्वेंशी हो किस नाम से आनेंगे त्री सोल्ड फ्रिक्वेंशी जिसका भाईलू क्या होगा एच नियू नूर्ड यह इन और क्या है वर्क फॉंक्शन तो वर्क फॉंक्शन का भाईलू कैसे निकालेंगे हम एच नियू नूर्ड यह इसमें इसमें से इसको माइनस करते हैं तो भी निकल जायाएगा जैसा नुमेर्कस दिया जाएगा वह संब करेंगे तो लाश्ट क्लास में और वर्ग फंक्शन सब मेटल के लिए क्या होता है क्यों फिक्स होता है क्योंकि बॉन का तोड़ना अब हर मेटल के लिए अपना अपना बॉन स्ट्रेंथ है मेटालिक बॉन अपना अपना है इसलिए फिक्स है भाई लू अब इस पर हमने ग्राफ बन करते हैं तो पिसी भी वन और टू को ग्राफ ने बताया तो एक हम ग्राफ ड्रो करेंगे इसके बीच में काइनेटिक एनर्जी में और फ्रिक्वेंसी में तो राइड डाउन करना बैच वन और टू पिसी भी है यह वागी सब खुंद्ण प्राद यो राव न कर आए किया वर्ण और गॉल तो वन गूंकर वाया तो हेडिक रहलो work function is same value of ionisone potential ionisone potential work function difference shoot ionisone potential में आउट्रस लिल्गे टास को बाहर निकनला जाथ हो यह नसर potential ön yego water में अएंगे क्लियर रीलर मिनिक स्विन में आएगा और इसमें मेटालिक बॉन को थोड़ा जाता है मेटालिक बॉन और आयनसन पोटेंशियल दोनों अलग बाते हैं हाँ तर्मलाओ जी इसी तरह समसोच सबते हैं कि बॉन को थोड़ रहा है तो इसके बाद हेडिंग डालना ग्राफ कैनेटिक अनरजी वर्सेस फ्रिक्वेंसी एकील PCM बैच वन को पढ़ाया हूं वान और टू को वी PCM वन उर्टू को पढ़ाया है तो हेडिंग डालना ग्राफ बिट्विन कैनेटिक एनरजी एंड फ्रिक्वेंसी तो ग्राफ को ड्रो करने के लिए हम कौन सा एक्वेशन लेंगे एक्वेशन लेंगे यह कैसे निकालेंगे एचनिव इक्वाल डू एचन्यू नार प्लस काइनेटिक एनरजी यह य-एक्शिस प्याना चाहिए और यह एक्श एक्शिस प्याना चाहिए तो हमें इसको सेट करना होगा y equal to mx plus c पे सेट करो एक बार इसको सेट करना पड़ेगा इसको y बनाना पड़ेगा इसको x बनाना पड़ेगा इसको m बनाना पड़ेगा बनाव इसको इसको सेट करो उस तरह से यह खूद से करो तो ज्यादा प्रैक्टिस होगा हम करके देंगे तो ज्यादा नहीं हो खूद से करो कैसे हम सेट करेंगे इलेक्ट्रान और इजेक्शन और इंसिडेंट रे में कोई आलग होता है क्या इंसिडेंट रे और इजेक्शन और इलेक्ट्रान कि अंहें कोई pigonia I love love होता है क्या कि वाद फीर से इसको लिके गैजना इस इड़ कर दिए को काइनेट इनर्जी को पहले इसको सुए इधर लेक्शे हो तो इसको इधर लेकर आएंगह तो आ बनेगा काइनेटिक एनरजी एकउलट्रों मैं लिग दूँ या मैं डिरेक्ट लिख रहा हूँ काइनेटिक एनरजी इक्वल टू इसको इधर मैं ले क्या होंगा H new minus H new node लिख सकते हम यह क्या बन गया Y यह क्या बन गया और यह क्या बन गया C तो Y intercept क्या निकला Y intercept क्या निकला Negative निकला यानि लाइन कहां से ड्रो होगा यहां से H new node और यह X है तो slope क्या होगा slope का भैलू H है जिसको plan constant बोलते हैं और यह भैलू positive होगा तब लाइन यहां से ड्रो करेंगे और यह theta जिसका 10 theta का भैलू H के बराबर होगा यह हम इस भैलू को क्या बोलेंगे H new node that means y intercept work function आ रहा है अब ध्यान देने हैं यहां पर जब लाइट पड़ा होगा जब लाइट पड़ा होगा उसके अंदर तो यह भैलू negative में है बतला वहाँ potential ज़्यादा होगा kinetic जैसे light पड़ा होगा पहले बॉन टूटा होगा अमालो light पड़ा 50 जूल का तो 50 जूल में से सबसे पहले यह energy का युज कहां कर रहा होगा बॉन को तोड़ने में तोड़के जैसे लेके जाएगा जैसे इसने 20 जूल energy गेन कर लिया तब इसके अंदर टूटा अभी electrons का kinetic energy कितना है जीरो अभी नहीं जम किया है तो यहाँ जाने के बाद kinetic energy क्या दिखा रहा है जीरो है यानि अभी के बॉन टूटा है और उसके बाद बाकी का energy कहा ही उसकर लेगा हो kinetic energy kinetic energy उसका बड़ जा है तो यह जो पॉइंट कट करता है इसको बोलते हैं 360 frequency कि यानि यहाँ पर kinetic energy मालो इसने पचाश जूल दिया और क्यों पचाश जूल गए उसका किया बॉन्ड को तोड़ने में kinetic energy क्या होगा जीट होगा कि सब्सक्राइब यह भाई लू जो होगा हो थ्री सूल्ड